Hello friend, this is Paritosh. आज इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं आपको हर महीने mutual fund से एक फिक्स्ड regular income कैसे कमाओगे और इवन उस इनकम पर आप टैक्स कैसे बचाओगे। मैं आज आपको, क्योंकि मैंने इसी तरीके का टॉपिक पहले भी कवर करा है, तो मैं आपको सिर्फ बताने वाला नहीं हूँ प्रोसेस में, आपको इवन एग्जीक्यूट कैसे करना है वो भी बताने वाला हूँ, क्योंकि लास्ट कुछ वीडियोस में बोला था कि आप एक बार इसको ट्यूटोरियल भी बना दी थी, तो मैंने एक एएमसी की वेबसाइट पर लॉगिन करके आपको बताने वाला हूँ कि इसको एग्जीक्यूट कैसे करना है। आज हम इसमें बात जो करने वाले हैं वो है systematic withdrawal plan के बारे में। SWP आप इसको कैसे यूज़ करोगे। अगर आप इसे SWP को सिस्टमेटिकली यूज़ कर रहे हो, सही तरीके से यूज़ कर रहे हो, तो आप इस पे सिर्फ फिक्स्ड monthly regular income ही नहीं कमाओगे, इवन इनफैक्ट उस इनकम पर आपको टैक्स भी बचा पाओगे। देखो, market में काफ़ी सारे ऑप्शंस अवेलेबल है जो आपको एक रेगुलर पेंशन के तौर पर इसको आपको बेचे जा रहे हैं। कुछ लोग हैं, कुछ प्लेटफॉर्म्स है जो आपको बॉन्ड्स बेच रहे हैं, हाई रिस्की बॉन्ड्स, जिस पे बोलता जाता है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट अच्छा मिलेगा, वो रिस्की बॉन्ड्स है, जंक बॉन्ड्स है। प्लस इसके अलावा अगर यही पैसा फिक्स्ड डिपॉजिट में डालते हो तो वहाँ पे इनकम, इंटरेस्ट इनकम मिलती है आपको, लेकिन उस पर टैक्सेस लगता है और इंटरेस्ट इनकम भी आज की डेट में कुछ खास है नहीं। इसके अलावा फिर पेंशन प्रोडक्ट्स है। पेंशन प्रोडक्ट्स में आप देखोगे तो लॉन्ग टर्म पेंशन वैसे तो मिलती है, लेकिन बहुत माइन्यूटली बहुत छोटी सी इनकम मिलती है और पैसा भी लॉक इन होता है। लिक्विडिटी का कोई सवाल ही नहीं है कि आप पैसे को विड्रॉल कर सकते हो, नहीं, आप पैसे को विड्रॉल नहीं कर सकते हो। मैं आपको तीनों ही ऑप्शंस बताने वाला हूँ कि आपका पैसा भी विड्रॉल होगा, ओपन एंडेड रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है, आप जब चाहो उस पैसे को रिडीम कर सकते हो। प्लस पैसे को तो रिडीम कर ही सकते हो, आप एक अच्छी खासी regular income भी कमाओगे, प्लस उस पैसे पे टैक्स भी बचेगा। तो ये तीनों का जो ऑप्शन है ये आपको मिलता है SWP में। SWP है क्या उन लोगों के लिए जो बिल्कुल नए हैं। SWP का मतलब है stand for systematic withdrawal plan. तो जिस तरीके से हर महीने आप एक SIP करने के लिए इन्वेस्ट करते हो, वो पैसा आपके अकाउंट से डेबिट होता है और जिस mutual fund स्कीम में आप पैसा निवेश करना चाहते हो वहां पे वो पैसा इन्वेस्ट होता है। SWP एग्जैक्टली इसका रिवर्स है। वहां पे आपने एक लमसम पूंजी लगाई और लमसम पूंजी करने के बाद, इन्वेस्ट करने के बाद वहां से एक हर महीने की, हर quarterly जो भी पीरियड आपने चूज करा, एक पैसा वहां से विड्रॉल हुआ और आपके अकाउंट में ट्रांसफर्ड हुआ। और ये फिक्स्ड एक regular income की तरह यूज कर सकते हो। बेसिकली जो आज ये वीडियो बना रहा हूं उन लोगों के लिए जिनको, जिनके पास एक लमसम पूंजी है और उसको एक सिस्टमेटिकली तरीके से यूज करना चाहते हैं regular income के तौर पर, या रिटायरमेंट के पास में है और एक पेंशन को, एक पेंशन का अमाउंट मिला हुआ है या पेंशन के लिए जो भी पूंजी मिली हुई है उसको एक पेंशन के तौर पे यूज करना चाहते हैं, ताकि हर महीने एक फिक्स्ड monthly पेंशन मेरी बंदी रहे, फिक्स्ड बंदी रहे और प्लस मेरा कैपिटल भी सेफ रहे, मेरा कैपिटल भी ओपन एंडेड रहे, लाइक मैं उस पैसे को जब चाहूँ मैं रिडीम भी कर सकूँ, किसी तरीके की कोई पाबंदी ना हो। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले मैं फ्रैंकलिन में जा रहा हूँ, एएमसी मैं रिकमेंडेशन नहीं दे रहा कि फ्रैंकलिन में ही जाके कीजिएगा, क्योंकि मेरे पास एक पुराने फंड्स पड़े थे, तो ये प्रोसेस को दिखाने के लिए मैं यहाँ पे डायरेक्टली फ्रैंकलिन की एएमसी की वेबसाइट पे मैंने लॉगिन किया हुआ है। मेरे कुछ फंड्स पड़े थे तो मैं प्रोसेस आपको दिखा सकूं, इसलिए मैंने यहाँ पे डायरेक्टली किया। तो यहाँ पे आप किसी भी एएमसी में जाओगे ना, लगभग प्रोसेस सेम है। तो जैसे मैं यहाँ पे जाता हूँ ट्रांजैक्ट इन और यहाँ पे स्टार्ट एंड SWP करता हूँ। स्टार्ट एंड डब्ल्यू पी करूंगा तो फिर आपको देखेंगे मेरे पास एक पुराना फंड पड़ा है tax saving का, मैंने कभी तीन साल पहले करके भूल गया था तो मैंने देखा हुआ है। एक मेरे पास और निफ्टी फिफ्टी का पड़ा हुआ है। इसमें मान लीजिए एक ऑप्शन है start S W P. Start S W P में आप मेरे को यहाँ पे बता दिया कि कितनी लॉट्स फ्री यूनिट्स है, कितना ये अवेलेबल यूनिट्स है, नंबर है। अभी देखो यहाँ पे जो जरूरी चीज़ है जो आप समझने के लिए यहाँ पे दो ऑप्शन आते हैं, एक फिक्स्ड अमाउंट और कैपिटल एप्रिसिएशन। इसका मतलब क्या है? फिक्स्ड अमाउंट यानी मैं चाहता हूं कि हर महीने की एक फिक्स तारीख को एक फिक्स्ड अमाउंट मेरे अकाउंट में ट्रांसफर होता रहे मेरे investment से। दूसरा मैं चाहता हूं कि दूसरा ऑप्शन आप क्या चूज कर सकते हो, इसके बारे में हालांकि मैं एक एक्सप्लेन वीडियो बनाऊंगा कि हर महीने की या हर क्वार्टर में जितना भी mutual funds में मेरा investment पे कैपिटल गेन बन रहा है, प्रॉफिट बन रहा है, वो मेरे अकाउंट में ट्रांसफर करते रहो सिस्टमेटिकली। इसका भी मैं एक एक्सेल दिखाऊंगा आपको आने वाली वीडियोस में, लेकिन आज हम फिक्स्ड अमाउंट पे बात करेंगे कि हर महीने की एक फिक्स तारीख को या हर क्वार्टर में एक फिक्स तारीख को। यहाँ पे आप monthly चूज कर सकते हो, हाफ ईयरली, ईयरली, quarterly, जैसा आप चाहो। स्टार्ट डेट चूज कर सकते हो और नंबर ऑफ इंस्टॉलमेंट कंटिन्यू कीजिए, आपके SWP रजिस्टर्ड हो जाएगी आपके investments के साथ में। मेरे पास एक फंड पड़ा था तो मैंने आपको वहां पे करके दिखा दिया। अब क्योंकि मैं यहाँ पे आपको देखो फ्रैंकलिन निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स फंड का एक एग्जाम्पल ले रहा था सिखाने के लिए, तो मैं इसी का एग्जाम्पल दिखाऊंगा कि मान लीजिए आज से दस साल पहले दो हज़ार तेरह में आपने सेम आपके पास एक लमसम पूंजी होती और आप उसको इन्वेस्ट करते निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स फंड में ही, और वहां से एक साल के बाद, एक साल के बाद क्यों? क्योंकि आपका एक साल के बाद यूनिट्स को बेचते हो, रिडीम करते हो, SWP स्टार्ट करते हो, तो आपको लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन का बेनिफिट मिल जाता है। तो मैंने वही बताया हुआ है कि देखो mutual fund में टैक्सेस कुछ इस तरीके का है कि एक साल से पहले ही रिडीम करते हो यूनिट्स को इक्विटी फंड्स में, तो आपको शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन लगता है पंद्रह परसेंट। एक साल के बाद रिडीम करते हो या SWP करते हो तो उन पर आपको एग्जिट लोड तो लगता ही नहीं है, plus long term capital gain का बेनिफिट मिल जाता है। तो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन का बेनिफिट के लिए मान लीजिए मैं इसी फंड का एग्जांपल दिखा रहा हूं, तो मैंने यहाँ पे देखो आप लोगों के लिए ऑलरेडी ये शीट तैयार करके रखी हुई है दिखाने के लिए। तो सिनेरियो कुछ इस तरीके का है कि दो हज़ार तेरह में मान लीजिए मैंने दस लाख रुपए investment किया होता और दो तीन फरवरी दो हज़ार चौदह को मैंने SWP रजिस्टर कर ली एक साल के बाद, और आज तक वो SWP चला रहा हूं और हर तीन महीने में तीस हजार रुपए का विड्रॉल के लिए मैंने SWP रजिस्टर कर दिया। जैसे मैंने अभी पीछे ऑप्शन दिखाया था आपको, मैंने वहां पे मान लीजिए रजिस्टर्ड कर लिया तीस हजार रुपए quarterly withdrawal, वो मेरा पैसा अकाउंट में ट्रांसफर हो रहा है, दस लाख रुपए मैंने इन्वेस्ट कर दिए। तो यानी आज तक वो ऐसा SWP चला रहा था, यानी टोटल नंबर जो इंस्टॉलमेंट्स होती वो आपकी थर्टी सिक्स इंस्टॉलमेंट्स होती आज तक की। इस पूरी ट्रांजैक्शन में जो मेरा विड्रॉल होता हर को तीन महीने में जो तीस हजार रुपए मिल रहे हैं, यानी साल में एक लाख बीस हजार रुपए, यानी तकरीबन अभी तक आपका जो विड्रॉल होता वो दस लाख अस्सी हजार रुपए के करीब का विड्रॉल होता।
लेकिन उस 10 लाख रुपए की वैल्यू जो मैंने investment की थी, ये विड्रॉल होने के बावजूद भी आज उस 10 लाख रुपए की वैल्यू इस फंड में होती, जिस फंड का मैंने एग्जाम्पल लिया है बारह लाख अट्ठानवे हजार दो सौ तेईस। इस फंड के रिटर्न्स, मतलब इस पूरे स्ट्रक्चर के जो रिटर्न्स होते वो 12.38% के होते। तो आप जो 10% 11% के आप बॉन्ड्स वाली बातें देखते हो उनसे बेटर है। आपका पैसा भी लॉक इन होता है जंक बॉन्ड्स में, यहाँ पे ओपन एंडेड है, आप जब चाहो तब रिडीम कर सकते हो। टैक्स का बेनिफिट कैसे मिलेगा वो भी दिखाऊंगा आपको। तो दस लाख अस्सी हजार रुपए मेरा विड्रॉल हुआ, उस दस लाख रुपए की वैल्यू बारह लाख अट्ठानवे हजार भी है, थर्टी सिक्स इंस्टॉलमेंट्स हुई है, 2013 में मैंने पैसा डाला था, 2014 से मैंने SWP स्टार्ट किया। अब देखो यहाँ पे तीन चीजें समझने की। मेरी 10 लाख रुपए की कैपिटल आज कितनी वैल्यू है, 12 लाख, यानी मेरी कैपिटल जैसे कि जैसी है वो वैसे की वैसे ही रही, प्लस मेरा दस लाख अस्सी हजार रुपए का प्रॉफिट भी मेरे को ट्रांसफर्ड हुआ अकाउंट में systematic withdrawal प्लान का बेनिफिट लेते हुए। अब यहाँ पे चलते हैं, इस पूरी स्ट्रक्चर का है ना वर्किंग बनाया हुआ है कि किस किस कब तरीके से कैश फ्लो हुआ है, कैपिटल गेन का टैक्स बेनिफिट कैसे मिला, वो सब बता रहा हूँ। तो 10 लाख रुपए मैंने डाला, 3 फरवरी को 2014 से पहली ट्रांजेक्शन हुई, तीस हजार रुपये मेरे अकाउंट में ट्रांसफर्ड हुए। अब उसके बाद, आ, फिर उसके बाद सेम दो पाँच यानी दो जून मई सॉरी दो मई 2014 को तीस हजार रुपये ट्रांसफर हुए, फिर 1 अगस्त को ट्रांसफर हुए। इस तरीके से ट्रांसफर चलता रहा, हर 3 महीने में तीस हजार रुपये मेरे अकाउंट में विड्रॉल होते रहे इस फंड में से। अब देखोगे यहाँ पे सबसे जो जरूरी चीज है, अब देखो जितना भी आपका कैश फ्लो होगा उसमें से थोड़ा सा पार्ट होगा कैपिटल गेन और थोड़ा सा पार्ट होगा कैपिटल आपका, तो आपको कैपिटल गेन पे टैक्स लगता है। अब इस पूरे साल में जो आपका कैपिटल गेन होगा वो कितना हुआ, वो तकरीबन हुआ अट्ठाईस हजार आठ सौ उनचास रुपए, twenty eight thousand eight hundred fifty nine. तो as per the SEBI mandate, as per the tax rule, अगर आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन 1 लाख रुपए से कम है तो वो टैक्स एग्जेम्प्टेड है। तो क्या आपको इस कैपिटल गेन पे टैक्स लगेगा? आंसर है नहीं, नहीं लगेगा। अब दूसरे फाइनेंशियल ईयर में चलते हैं। दूसरे फाइनेंशियल ईयर में भी आपने 4 इंस्टॉलमेंट्स हुई और तकरीबन जो कैपिटल गेन बना वो बना आपका बत्तीस हजार नौ सौ चालीस, thirty two thousand nine hundred forty two. क्या इस पर टैक्स लगेगा? आंसर है नहीं, क्योंकि 1 लाख रुपए से कम है। तीसरे साल चलते हैं तो आपका कैपिटल गेन बना thirty six thousand eight hundred eighty five, capital gain tax लगेगा? आंसर है नहीं। चौथे साल fifty one thousand three hundred seventy seven, फिर है fifty five thousand six hundred ninety one, sixty thousand six hundred ninety one, fifty eight thousand seven hundred forty, seventy eight thousand fifty. ये हालांकि एक्सेल में आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इसको रेफर कर लीजिएगा। यानी अभी तक जितना भी रिडम्पशन हुए हैं SWP के तौर पे, जितनी भी मुझे इनकम मिली है उस पर एक भी ट्रांजैक्शन पे मुझे टैक्स पे करने की जरूरत नहीं पड़ी अगर मेरी कैपिटल 10 लाख रुपए की थी। क्यों? क्योंकि मेरी लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पर जो गेन थी वो 1 लाख रुपए से कम थी with in a financial year. अगर ये इनकम 1 लाख रुपए से कम है तो वो टैक्स एग्जेम्प्टेड है। 1 लाख रुपए से एक्स्ट्रा है तो जो भी एक्स्ट्रा वाला पार्ट है उस पर 10% का टैक्स लगता है। अब खैर हमने बात करी 2013 से लेके 2023 तक अभी तक की, तो इस पर्टिकुलर पीरियड में सिर्फ ऐसा नहीं है कि आपकी कैपिटल पर अब उतार चढ़ाव नहीं होगा, ऑब्वियसली होगा। 2020 का करेक्शन हमने देखा तो इसी 10 लाख रुपए की कैपिटल देखिए आप, यहाँ पे ये चार्ट दिख रहा होगा, ऊपर उतार चढ़ाव बार बार होता रहा। 10 लाख रुपए की कैपिटल 8 लाख रुपए के आसपास भी आई, बीच में भी 10 लाख रुपए की कैपिटल आसपास होती रही, पर स्टिल आज भी उसकी वैल्यू बारह लाख अट्ठासी हजार है। आपको ये मैं जो कोविड नाइनटीन वाला करेक्शन दिखा रहा हूँ, यहाँ पे चार्ट में दिखाता हूँ रियल वैल्यू में, तो आप देखेंगे 2020 में 10 लाख रुपए की वैल्यू 8 लाख रुपए के आसपास पहुंच गई थी, ये 4 मई के आसपास, 4 मई 2020 के आसपास जब कोविड करेक्शन आया। ऐसे हमने और भी इंस्टेंसेस देखे, 2013 से लेके 2020 तक हमने क्या नहीं देखा। 2013 से 2014 में करेक्शन था, 2016 में करेक्शन था, 2020 में करेक्शन था, लेकिन फिर भी आज आपकी वो 10 लाख रुपए की कैपिटल कितनी है, बारह लाख अट्ठासी, बारह लाख अट्ठानवे हजार दो सौ तेईस। और मैं उसी फंड का एग्जाम्पल ले लूं जिसमें मैंने आपको फ्रैंकलिन का दिखाना था, आप किसी दूसरे फंड का भी एग्जाम्पल ले सकते थे। और यहाँ पे तीन चीजें हुई है। क्या? सबसे पहली 10 लाख रुपए की कैपिटल 12 लाख, यानी आपकी कैपिटल भी सेफ है और उस पर इवन कैपिटल डिप्रिसिएशन भी हुआ है। प्लस आपने हर क्वार्टर में तीस हजार रुपए का एक regular income भी कमाया। चौथा सबसे बड़ा बेनिफिट, तीसरा सॉरी तीसरा सबसे बड़ा बेनिफिट, इस इनकम पर मुझे कोई टैक्स पे करने की जरूरत भी नहीं पड़ी। क्यों? क्योंकि आपकी capital gain, long term capital gain 1 lakh रुपए से कम थी। तो ये बेसिकली उन लोगों के लिए है जिनके पास एक अच्छी खासी पूंजी है और जिसपे एक अच्छी खासी regular income कमाना चाहते हैं या अर्ली रिटायरमेंट के लिए इसे यूज करना चाहते हैं अपनी कैपिटल को। और ये पैसा आप जब चाहो तब रिडीम कर सकते हो, इसमें किसी तरीके की कोई पाबंदी नहीं है जैसे बाकी प्रोडक्ट्स में होती है। अब जब चाहो अपनी कैपिटल को, अपनी कैपिटल को जब चाहो, आपको लगता है रिक्वायरमेंट लगती है, आप विड्रॉल कर सकते हो। और सबसे बड़ी बात है कि इस पर जो जैसे एफ डी वेफ डी के टैक्सेस होते हैं उसके कंपैरिजन में यहाँ तो टैक्सेस है नहीं। तो देखो ये मैंने आपको लोगों को समझाया है जो अर्ली रिटायरमेंट के लिए प्लान कर रहे हैं, जिनके पास लमसम पूंजी है या जो रिटायरमेंट के आसपास है, उसको वो systematic withdrawal प्लान के थ्रू अपने रिटायरमेंट को प्लान कर सकते हैं, पेंशन की तरह से यूज कर सकते हैं। It's one of the best innovative product in mutual fund industry. I hope इस वीडियो से आपको काफी हेल्प मिली होंगी समझने में कि आपको सिस्टमेटिकली अपने पैसे को कैसे मैनेज करना है। अगर आप अर्ली रिटायरमेंट की प्लानिंग कर रहे हो, रिटायरमेंट प्लानिंग कर रहे हो, ये आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन है, एक अच्छा investment अप्रोच है जिसको आप फॉलो कर सकते हो। आपको बहुत सारे जो ऑप्शंस है जिसमें you know junk products है उनमें जाने की जरूरत नहीं है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो लाइक का बटन है, लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा और ये एक्सेल मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। I think मैं इस पर ब्लॉग भी लिखूंगा तो ब्लॉग में और आप चाहो तो डिटेल में पढ़ सकते हो कि SWP होता क्या है और वो सब चीज़ें भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आपको थोड़ा सा और रीडिंग मटेरियल मिल जाएगा। Telegram ज्वाइन करना चाहते हो तो लिंक है और साथ में आ, हमारे ब्लॉग को भी रेफर कर सकते हो। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स में, अपने कलीग्स में, सर्कल में, और जाने से पहले लाइक जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।